H.A.L. तेजस को इंडियन एरफोर्स और नेवी के लिए DRDO, हिंदुस्तान एरोनोटिक्स लिमिटेड और एरोनोटिकल डेलप्मेंट एजिंसी ने मिलकर के बनाया है वहीं JF-17 थंडर को पाकिस्तान की एरफोर्स के लिए चाइनीज कमपनी CSE और पाकिस्तान एरोनोटिकल कॉंप्लेक्स ने मिलकर के तयार किया है तेजस एक सिंगल सीट सिंगल एंजन मल्टी रोल लाइट कॉंबेट एरक्राफ्ट है जिसमें USA का जनरल इलेक्रिक 404 एंजन लगा हुआ है वहीं JF-17 थंडर भी एक सिंगल सीट मल्टी रोल फाइटर है जिसमें रश्यन ओरिजिन का क्लीमो वार्डी 93 एंजन लगा हुआ है तेजस मैकसिमम 2200 किलोमेटर पर आवर की स्पीड तक जा सकता है और इसका मैकसिमम टेक ओफ वेट है 13500 किलोग्राम और एंज है 1800 किलोमेटर के लगबग और JF-17 अप्रोक्सिमेटली 1900 किलोमेटर पर आवर की स्पीड तक जा सकता है और यह मैकसिमम 12300 किलोग्राम वेट के सा तेजस ने 2001 में अपनी पहली फ्लाइट ली थी और हर एक वेरियंट की प्राइस पचास मिलियन डॉलर के लगबक है। JF-17 ने अपनी पहली फ्लाइट 2003 में ली थी और इसके हर एक यूनिट की प्राइस भी सिमिलर है।